बच्चों, पिछले कुछ अध्यायों में हमने भारत की जो तस्वीर देखी, भारत के बारे में जो जाना, उससे साफ स्पष्ट हो जाता है कि भारत एक कृषि प्रधान देश है। दूसरा, हम ये भी कह सकते हैं कि भारत गांव का देश है। लगभग दो तिहाई आबादी गांव में निवास करती है। तो जहां पर हम बात कृषि व्यवस्था की करते हैं, वहीं इसका संबंध गांव से भी होता है। यानी ग्रामीण विकास और कृषि व्यवस्था का आपस में घनिष्ठ संबंध है। यहाँ हम भारतीय अर्थव्यवस्था में ग्रामीण विकास की भूमिका और कृषि क्षेत्र की भूमिका पर एक नज़र डालें और दोनों में एक संबंध स्थापित करके देखें तो हम पाते हैं कि भारत एक कृषि प्रधान देश है और गांव में हम ये कहते हैं कि भारत जो है वो गांव में बसता है और गांव के लोगों की आजीविका का जो मुख्य साधन वो है वो है कृषि करना। महात्मा गांधी ने भी इसी तथ्य को एक बल देते हुए कहा था कि भारत की वास्तविक प्रगति का तात्पर्य शहरी औद्योगिक केंद्रों के विकास से नहीं, बल्कि मुख्य रूप से गांव के विकास से है। क्योंकि अधिकतम आबादी गांव में रहती है, इसलिए अगर हम भारत के विकास की बात करते हैं तो ग्रामीण विकास को छोड़ दे ऐसा संभव नहीं हो सकता। यानी कि ग्रामीण विकास की बात को हमको सबसे पहले आगे लाना होगा। यहाँ हम देखते हैं कि जब आ, ग्रामीण विकास की बात आती है तो गांव का सर्वांगीण विकास इसके अंतर्गत आता है। ग्रामीण विकास को अगर हम कुछ तथ्यों, कुछ बिंदुओं के द्वारा देखना चाहें तो इसके अंदर हम देखते हैं कि ग्रामीण विकास में गांव का सर्वांगीण विकास, साथ में उन सभी घटकों का जिनका ग्रामीण विकास में योगदान होता है, सभी का संयोजित रूप से विकास शामिल होता है। साथ ही ग्रामीण विकास के लिए जिन क्षेत्रों में सार्थक पहल की विकास करने की ज़रूरत है वो क्षेत्र कुछ इस प्रकार है, जैसे साक्षरता है। तो साक्षरता में यहाँ पर विशेष रूप से महिला साक्षरता पर बल दिया गया है कि गांव के पुरुषों के साथ-साथ एक तो सबसे बड़ी बात कि इस गांव में साक्षरता के प्रतिशत को बढ़ाना और दूसरी बात महिला साक्षरता के प्रतिशत को बढ़ाना एक उद्देश्य है। और शिक्षा के साथ-साथ कुछ प्रशिक्षण संबंधी कार्य भी किए जाने चाहिए, जैसे कि कुछ जो गांव के जो युवा हैं और वो वे बेरोजगार हैं, उनके लिए कुछ ऐसे प्रशिक्षण की व्यवस्था इसके अंतर्गत आएगी जिसे जिस प्रशिक्षण को प्राप्त करके वो स्वरोजगार के लिए प्रेरित हो सके।
दूसरा हम यहाँ पर देखते हैं स्वास्थ्य, क्योंकि हम मूलभूत सुविधाओं, मूलभूत उन तथ्यों की बात कर रहे हैं जो किसी गांव के विकास के लिए बहुत ज़रूरी होती है। तो दूसरी अगर हम बात करें तो वो है स्वास्थ्य की। स्वास्थ्य के अंतर्गत हम उन सभी तथ्यों को सम्मिलित करते हैं जो एक स्वस्थ वातावरण प्रदान करने के लिए ज़रूरी होते हैं किसी भी गांव को। जैसे गांव में स्वच्छता की क्या स्थिति है, गांव को स्वच्छ रखने के लिए कौन-कौन से प्रभावी कदम उठाए जा सकते हैं, इन सब विषयों पर बात करना। दूसरा यहाँ पर जन स्वास्थ्य, महिलाओं के, बच्चों के और गांव के सभी लोगों के स्वास्थ्य पर एक नज़र डालना, देखना कि उनके स्वास्थ्य की क्या स्थिति है। स्वास्थ्य की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर कुछ ऐसे कारणों की भी चर्चा की जाती है, उनको भी शामिल किया जाता है कि क्या कारण है कि अगर बच्चों की हम बात करें तो बच्चों में कुपोषण क्यों हो रहा है, बच्चे कुपोषण के स्वीकार शिकार क्यों हो रहे हैं, महिलाओं का के स्वास्थ्य पर किस तरह से ध्यान दिया जाए। ऐसे बहुत सी चीज़ें हैं जिनको हम ध्यान में रखकर गाँव के जो लोग हैं उनके स्वास्थ्य के सुधार की बात यहाँ पर करते हैं। तीसरी जो बात आती है वो आती है स्वच्छ वातावरण। तो ये प्रयास किया जाता है कि किस प्रकार गांव में साफ सफाई रखी जाए, क्योंकि स्वच्छता का सीधा-सीधा संबंध जो होता है वो स्वास्थ्य से होता है। तो ये प्रयास किया जाता है कि किस प्रकार गांव में वहाँ पर आसपास का जो वातावरण है उनको स्वच्छ और स्वस्थ रखा जाए। तीसरी जो महत्वपूर्ण बात इसके अंतर्गत आती है वो है भूमि सुधार की, क्योंकि हम बार-बार ये देख रहे हैं, ये जान रहे हैं कि गांव का जो सीधा-सीधा संबंध होता है वो कृषि व्यवस्था से होता है। गांव के जो लोग होते हैं उनका मुख्य कार्य करना कृषि ही होता है, तो कहीं ना कहीं भूमि सुधार को भी इसके अंदर शामिल करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। साथ ही हम यहाँ पे देखते हैं कि कुछ आधारभूत संरचनाएं जो किसी भी गांव के लिए, चाहे गांव हो या शहर हो या कोई भी क्षेत्र हो जहां पर जनजीवन है, उनके लिए जो बहुत आवश्यक सुविधाएं होती है, बहुत आवश्यक चीज़ें जो होती है, जैसे कि सिंचाई की सुविधा, बिजली की सुविधा, परिवहन की सुविधा, जो उत्पाद है उस क्षेत्रीय उत्पादन जो है वहाँ पर उसके विपणन की सुविधा, और जो सबसे महत्वपूर्ण सुविधा होनी चाहिए वो है सूचना और प्रसार की सुविधा, ताकि जो गांव के लोग हैं उनको सारी जानकारियाँ, चाहे वो कृषि से संबंधित हो, स्वास्थ्य से संबंधित हो या शिक्षा से संबंधित हो, समय पर प्राप्त हो सके। अब जब हम ग्रामीण विकास की बात करते हैं तो बहुत से ऐसे महत्वपूर्ण बिंदु होते हैं जिनको हम ग्रामीण विकास के अंतर्गत साथ लेकर चलते हैं। जैसे हम यहाँ पे देखते हैं कि कृषि में विपणन की व्यवस्था क्या है, सहकारिता की भूमिका कितनी है, साथ में हम ये देखते हैं कि कृषि का विविधीकरण किस प्रकार किया जाए, वैकल्पिक कृषि के लिए क्या किया जा सकता है, और जैविक कृषि पर भी हम कुछ मुद्दों पर यहाँ पर चर्चा करेंगे।
तो आइए सबसे पहले हम कृषि साख पर एक नज़र डालें, जो कि यहाँ पर जिसके बारे में हमने देखा कि ग्रामीण विकास का एक महत्वपूर्ण अंग है। तो जब हम बात कृषि साख की करते हैं तो इसे ही हम दूसरे शब्दों में ग्रामीण साख भी कह सकते हैं, क्योंकि हमने देखा कि गांव और कृषि दोनों में आपस में घनिष्ठ संबंध है। जो गांव के लोग हैं उनका मुख्य कार्य कृषि करना होता है, यानी जब वो कृषि कार्य करना प्रारंभ करते हैं तो उनको इस कृषि कार्य के लिए उन्नत बीज, खाद, एक अच्छी उपजाऊ भूमि, बहुत से मशीन, यंत्रों और बहुत से श्रमिकों की ज़रूरत उनको पड़ती है। इन सभी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए कभी ना कभी कहीं ना कहीं उनको साख यानी कि ऋण या उधार की ज़रूरत भी पड़ती है। तो कृषि साख में किन-किन कार्यों के लिए दिए जाने वाले ऋण को शामिल किया जाता है, उस पर हम एक नज़र डाल लें। इसके अंतर्गत बीज खरीदने, खाद खरीदने, उन्नत यंत्रों को खरीदने, लगान देने, भूमि सुधार के लिए आवश्यक कार्य करने, पुराने भूमि संबंधी ऋण की व्यवस्था करने, इस तरह से बहुत से कार्यों को इसके अंतर्गत शामिल किया जाता है। और साथ ही यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि इनकी जो व्यवस्था है वो कौन-कौन करता है। तो आगे हम देखेंगे कि कृषि साख की जो व्यवस्था है वो कई बार संस्थागत समितियां करती है और कई बार गैर संस्थागत समितियां करती हैं। जैसे अगर हम गैर संस्थागत समितियों की बात करें तो इनके अंतर्गत साहूकार, आसपास के जो लोग हैं, मित्र हैं, रिश्तेदार हैं, ये एजेंट जो होते हैं, ये सारे उनके अंतर्गत आते हैं। और जब हम संस्थागत समितियों की बात करते हैं जो कृषि के लिए ऋण प्रदान कर सके, कृषि साख की व्यवस्था कर सके, तो इनमें सरकार के द्वारा स्थापित बहुत सारी बैंकिंग व्यवस्थाएं इनके अंतर्गत कार्य करती हैं। अब आइए देखते हैं कि भारत में कृषि वित्त साख की आवश्यकता किस प्रकार से है, किन किन किस किस आधार पर इसका वर्गीकरण किया जा सकता है। तो यहाँ पर हम इसके तीन प्रकार देखते हैं। पहला है अल्पकालीन ऋण, दूसरा है मध्यकालीन ऋण और तीसरा है दीर्घकालीन ऋण। तो सबसे पहले जब हम अल्पकालीन ऋणों की बात करते हैं तो इसके अंतर्गत वे ऋण आते हैं जिनकी समयावधि जो होती है वो सामान्यतः पंद्रह माह की होती है, यानी कि पंद्रह माह के अंदर ये ऋण, इन ऋणों का भुगतान कर दिया जाता है। वास्तव में देखा जाए तो बहुत छोटे-मोटे कार्य के लिए किसान इस प्रकार के ऋण लेता है, जैसे बीज को खरीदने के लिए या खाद खरीदने के लिए या सामान्य कृषि संचालन, सामान्य कृषि व्यवस्था के लिए छोटे-मोटे जो उसके खर्च होते हैं उनके लिए इस प्रकार का ऋण लिया जाता है।
दूसरा प्रकार जो हमको देखने को मिलता है वो है मध्यम मध्यकालीन ऋण, जिसकी समय अवधि हम देखें तो ये 15 महीने से लेके 5 वर्ष तक का हो सकता है। इसमें, इसके अंतर्गत जो ऋण लिए जाते हैं सामान्यतः उनकी प्रकृति बीज या खाद खरीदने से संबंधित तो होती है, लेकिन साथ में कुछ बड़े खर्च जैसे औजार खरीदने, पशु खरीदने, कुछ कृषि उपकरण खरीदने से संबंधित भी ये ऋण लिए जाते हैं। तीसरे हम प्रकार की बात करें तो यहाँ पर हम देखते हैं कि दीर्घकालीन ऋण आते हैं, जिनकी समयावधि जो होती है वो पाँच वर्ष से लेकर बीस वर्ष की होती है। तो क्योंकि इनकी समयावधि काफ़ी लंबी होती है, इसलिए जाहिर सी बात है कि इनके अमाउंट जो होती है, इस पर दिए गए ऋण की राशि जो होती है वो भी काफ़ी अधिक होती है। और ज़्यादातर ये जो ऋण होते हैं वो किसी बड़े खर्च के लिए किसानों द्वारा लिए जाते हैं, जैसे भूमि खरीदने के लिए या किसी प्रकार के कृषि यंत्र खरीदने के लिए या ट्रैक्टर या थ्रेसिंग मशीन, इस तरह की जो महँगी चीज़ें हैं, महँगी वस्तुएँ, महँगे कृषि उपकरण हैं, उनकी खरीदी के लिए इस तरह के ऋण लिए जाते हैं, जिन्हें हम दीर्घकालीन ऋण की श्रेणी में रखते हैं। तो ये अलग-अलग तरह के समय के अनुसार इनका विभाजन किया गया है। साथ में यहाँ पर हम देखते हैं कि भारत में जो कृषि वित्त के साधन हैं उनको भी हमने यहाँ पर दो प्रकार से बांट दिया है। एक तो है गैर संस्थागत और दूसरे हैं संस्थागत। तो अगर हम गैर संस्थागत ऋण स्रोतों की बात करें तो वहाँ सबसे पहला जो नाम आता है वो होता है साहूकार का। अब ये जो साहूकार या महाजन होते हैं, जैसे कि आपने पुरानी फिल्मों में भी देखा होगा कि प्रत्येक जो गांव होते हैं वहाँ पर कोई ना कोई साहूकार या महाजन होते हैं जो उस गांव के लोगों की छोटी-छोटी सी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए उन्हें ऋण देते हैं। कई बार जो लोग होते हैं वो अपने घर के जो आभूषण होते हैं, ज्वेलरीज जो होती है, बर्तन जो होते हैं या महंगे सामान जो होते हैं, वो उनको उनके पास गिरवी रख देते हैं और बदले में उनसे ऋण लेते हैं कि क्योंकि कृषि जो है वो एक आजीविका के लिए, भोजन के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। इसलिए मजबूर होकर जो व्यक्ति गांव के जो लोग हैं वो महाजन से ऋण लिया करते थे। अभी भी ये प्रथा जारी है। हालांकि एक आंकड़ों के अनुसार अगर हम देखें तो शोषण युक्त एक ये प्रथा है, लेकिन फिर भी बहुत ज़्यादा जानकारी के अभाव में लोग, गांव के जो लोग हैं वो अभी भी साहूकार महाजन से ऋण लेते हैं। तो उन्नीस सौ इक्यावन बावन में इनका जो कृषि के क्षेत्र में दिए जाने वाले ऋण का जो योगदान था वो लगभग पचहत्तर प्रतिशत था और उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी में ये घटकर सत्ताईस प्रतिशत हो गया। फिर उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में ये और घटकर बीस दशमलव एक प्रतिशत हो गया और इसी तरह से 2001 और 2 के अंतर्गत घटकर दशमलव एक प्रतिशत हो गया। तो इन आंकड़ों से एक बात तो ज़ाहिर है कि गाँव के लोगों में अब कृषि संबंधित जो साख सुविधाएँ हैं सरकार के द्वारा जो चलाई जाने वाली योजनाएँ हैं, उनके प्रति काफ़ी जागरूकता आई है। यही कारण है कि साहूकार द्वारा प्रदान किए जाने वाले ऋण का ये जो कुल जो प्रतिशत हम देख रहे हैं उसमें लगातार गिरावट आई है। दूसरा हम देखते हैं व्यापारी या जो कमीशन एजेंट होते हैं। वास्तव में इनकी जो स्थिति होती है वो कुछ इस प्रकार होती है कि वो जो कृषक होते हैं, जो गरीब कृषक होते हैं, उन पर उनको ऋण तो देते हैं, लेकिन बाद में उन्हीं ऋणों को वापस लेने के लिए उनके जो कृषि उत्पाद होते हैं उनको वो कम से कम मूल्यों पर बेचने के लिए उनके ऊपर एक दबाव जो है वो लगातार बनाए रखते हैं। तो बहुत अच्छा ये वित्त का प्रकार है, बहुत अच्छा ये कृषि साख का प्रकार है, ऐसा नहीं कहा जा सकता। फिर भी जानकारी के अभाव में या कई बार जो सरकारी वित्त व्यवस्थाएँ हैं उनमें बहुत सी उलझनों के कारण या लोगों को जागरूकता, लोग उसके प्रति जागरूक नहीं है, इस कारण ये जो एजेंट या फिर व्यापारी वर्ग से जो वित्त सुविधाएँ दी जाती है, लोग इनका लाभ लेते हैं। एक आंकड़ों से अगर देखें तो उन्नीस सौ इक्यावन बावन में इनके द्वारा दी गई जो वित्त की राशि है कृषि के संबंध में, उसका प्रतिशत पाँच दशमलव पाँच प्रतिशत था, जो कि अब घटकर एक दशमलव पाँच प्रतिशत हो गया। तो इन आंकड़ों के आधार पर भी ये कहा जा सकता है कि ग्रामीण क्षेत्र के लोगों में भी अब जो सरकार के द्वारा योजनाएँ चलाई जा रही हैं, सरकार के द्वारा जो उनको कृषि संबंधी जो लाभ दिए जा रहे हैं उनके बारे में पर्याप्त जानकारी उनको हासिल है, पर्याप्त उनको जागरूकता है। यही कारण है कि ये जो पुराने तरीके हैं वित्त प्राप्त करने के, इनकी जो दर है वो लगातार घटती जा रही है। तीसरा एक जो स्रोत है जिसे हम गैर संस्थागत स्रोत कह सकते हैं, मित्र या जो सगे संबंधी हैं। तो ये जो प्रक्रिया है ये काफ़ी प्राचीन समय से चली आ रही है। मित्रों से या सगे संबंधियों से उधार लेना या कृषि के कार्यों के कारण उनसे कुछ पैसे उधार लेने, ये एक प्राचीन प्रक्रिया है और लगातार अभी भी चली आ रही है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि ये बहुत आसान साधन है। अगर छोटे-मोटे पैसों की ज़रूरत है और आसानी से हमको लेना है, जल्दी लेना है, तो आसपास के लोगों से, किसी मित्र से, वो अपने परिचित से भी जो कृषक कृषि क्षेत्र के लोग हैं वो उधार लेते हैं। साथ ही यहाँ पर जब हम गैर संस्थागत स्रोत के साथ-साथ संस्थागत स्रोतों की बात करते हैं तो सबसे पहले जिसका नाम आता है वो होती है सहकारी साख समितियाँ। और सहकारी साख समितियों पर एक हम नज़र डालें तो हम देखते हैं कि ये जो समितियाँ होती है ये देश में त्रिस्तरीय संगठन के आधार पर काम करती हैं।
त्रिस्तरीय संगठन किस प्रकार होता है इनका, तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये तीन स्तर पर काम करती है, ग्रामीण स्तर पर, जिला या तहसील स्तर पर और तीसरा राज्य स्तर पर। तो ग्रामीण स्तर पर जब ये समितियां काम करती हैं तो इसके अंतर्गत प्राथमिक कृषि साख समिति के द्वारा ऋण उपलब्ध कराया जाता है कृषकों को। और जब यही समितियां जिला या तहसील स्तर पर कार्य करती हैं तो केंद्रीय सरकारी समिति के अंतर्गत ऋण उपलब्ध कराया जाता है। और जब राज्य स्तर पर कार्य करती है तो राज्य सहकारी बैंक के साथ में हम देखते हैं कि बहुत से अल्पकालीन और दीर्घकालीन ऋण प्रदान करने के लिए बहुत सी वित्त सुविधाएं इसके अंतर्गत दी जाती हैं। जो संस्थागत वित्त स्रोत है यहाँ पर, इसे हम कह सकते हैं भूमि बंधक या भूमि विकास बैंक। भूमि बंधक और भूमि विकास बैंक जैसे कि नाम से स्पष्ट है, इन बैंकों का जो मुख्य उद्देश्य है वो ये है कि कृषि का जो मुख्य साधन है भूमि, उसको विकसित किया जाए, यानी कृषकों को उनकी आवश्यकता के अनुसार भूमि उपलब्ध कराई जाए। इसके अंदर बहुत से कार्य किए जाते हैं, जैसे यहाँ पर भूमि की उपलब्धता सुनिश्चित कराने के लिए, भूमि को खरीदने के लिए इस प्रकार के ऋण दिए जाते हैं। साथ ही साथ जो पुराने भूमि किस को गिरवी रखकर जो ऋण लिए गए हैं उन ऋणों को चुकाने के लिए भी इसके अंतर्गत ऋण दिए जाते हैं। साथ ही इसमें हम देखते हैं कि जो बंधक भूमि है, जिसे हमने देखा कि कुछ भूमि जो बंधक के रूप में, गिरवी के रूप में रखी गई है, तो उनको छुड़ाने के लिए ऋण दिया जाता है। भूमि सुधार के लिए, भूमि की उर्वरता में वृद्धि करने के लिए, भूमि को उर्वर उर्वरा बनाने के लिए अगर किसी चीज़ की ज़रूरत है, कुछ यंत्रों की, कुछ औजारों की, तो उसके लिए भी इसके अंतर्गत ऋण प्रदान किया जाता है। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यह है कि इसके अंतर्गत जिन ऋणों को प्रदान किया जाता है उनकी समयावधि जो होती है वो काफ़ी लंबी होती है, यानी कि हम ये कह सकते हैं कि दीर्घकालीन ऋण इसके अंतर्गत प्रदान किए जाते हैं, जिनकी अवधि जो होती है वो लगभग पंद्रह से बीस वर्ष की होती है। और वर्तमान में हम इसकी स्थिति की बात करें तो हम देखते हैं कि लगभग 20 ऐसे बैंक हैं जो भूमि बंधक बैंक के रूप में, भूमि सुधार बैंक के रूप में कार्य कर रहे हैं। और इस 20 बैंकों के अंतर्गत भी हम देखते हैं कि लगभग 3000 से अधिक इकाइयाँ इस क्षेत्र में काम कर रही हैं, जिसमें भूमि जो है कृषि का जो महत्वपूर्ण साधन है उसकी उपलब्धता सुनिश्चित कराई जा सके। अगला जो यहाँ पर हम देखते हैं वो है क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण जो क्षेत्र है कृषि को लेकर वो ग्रामीण क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्र में है। जब हम कृषि आय, कृषि संबंधी आय की बात करते हैं तो सबसे पहले हमारा जो फोकस जाता है वो ग्रामीण क्षेत्र की ओर जाता है। तो वहाँ पर क्या डेवलपमेंट करना है, किस तरह का विकास करना है, इन सब चीज़ों को ध्यान में रखकर क्षेत्रीय ग्रामीण बैंकों की स्थापना की गई। और इसके बारे में हम ये कह सकते हैं कि भारतीय कृषि साख के अंतर्गत इसकी स्थापना 26 सितंबर 1975 को की गई और लगभग 50 ग्रामीण, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक अब इस समय कार्य कर रहे थे। और इनका जो उद्देश्य है वो क्षेत्रीय ग्रामीण जो क्षेत्र है वहाँ पर जो भूमि है, कृषि भूमि जो है उनमें सुधार लाना, साथ में जो लघु किसान है, जो भूमिहीन किसान है उनको भूमि की उपलब्धता सुनिश्चित कराना और छोटे-मोटे जो किसान हैं उनको कुछ उनको जो ज़रूरत की धनराशि है वो उपलब्ध कराना है। अगले जो हम संस्थागत बैंकों की बात करते हैं उसमें व्यापारिक बैंक एक सबसे महत्वपूर्ण बैंक आता है। इसकी स्थापना जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई। वास्तव में जब 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया तो उसके बाद कृषि क्षेत्र में जो साख की जो सुविधा उत्पन्न हुई वो इसका एक महत्वपूर्ण उद्देश्य रहा। जैसे अभी तक हम देख रहे थे कि यहाँ पर संस्थागत क्षेत्र के जो वित्त सुविधाएं थी जो कृषि के संबंध में प्रदान की जा रही थी उनमें व्यापारिक बैंक जो था उसने काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। साथ में हम यहाँ पर देखते हैं कि सरकार के द्वारा भी बहुत सारे ऐसे योजनाएं चलाई गई भूमि सुधार के लिए, जिसमें भूमि सुधार ऋण अधिनियम अठारह सौ तिरासी और कृषक ऋण अधिनियम अठारह सौ चौरासी के अंतर्गत जो कृषकों को ऋण दिए जाते थे उनसे संबंधित सभी योजनाएं इनमें शामिल की गई। उस समय जब ये ऋण दिए जाते थे तो उन्हें तकाबी के नाम से जाना जाता था, जो कि एक काफ़ी एक बहुत समय पहले की वो बात हुआ करती थी, जबकि अकाल, बाढ़ या बहुत सारी ऐसे प्राकृतिक जो आपदाएं आती थी उनके कारण जो कृषक थे वो अपने भूमि का समुचित जो उत्पादन है वो प्राप्त नहीं कर पाते थे। तो उस कंडीशन में, उस दशा में ये जो ऋण है वो ऋण की सुविधाएं जो है वो प्रदान की जाती थी। अगला जो हम इसका संस्थागत बैंकों के बारे में जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण एक जो बात हमको देखने को मिलती है वो है भारतीय स्टेट बैंक द्वारा कृषि क्षेत्र में किए किए जा रहे कार्य। तो भारतीय स्टेट बैंक कृषि क्षेत्र को सहयोग देने के लिए बहुत से कार्य करता है, जिसके अंतर्गत हम देखते हैं कि ये सहकारी समितियों को ऋण प्रदान करने का कार्य करता है। साथ में जो सरकारी जो जो ग्रामीण क्षेत्र है, जो कृषि संबंधित धनराशि भेजने या से संबंधित जो सुविधाएं हैं उनके संबंध में निःशुल्क सेवा प्रदान करता है।
साथ ही गोदाम के लिए भी अगर किसी चीज़ की आवश्यकता या सहायता की ज़रूरत है तो उसमें सहयोग प्रदान करता है। कृषकों को प्रत्यक्ष ऋण देता है। कुल मिलाकर अगर बात की जाए तो लगभग 42 प्रतिशत इसकी ऐसी शाखाएँ हैं जो ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि सुधार के लिए कार्य कर रही हैं। और साथ ही एक ये भी महत्वपूर्ण बात जान लेनी चाहिए कि भारतीय स्टेट बैंक में ने 1972 में एक योजना बनाई जिसमें उसने लगभग 508 कृषि विकास शाखाएँ स्थापित की, जिनका मुख्य उद्देश्य कृषि के क्षेत्र में भूमि सुधार, आवश्यक जो सुविधाएँ हैं वो मुहैया कराना, कृषकों को अच्छी क्वालिटी का बीज, अच्छी क्वालिटी का खाद उपलब्ध कराना और इस तरह की बहुत सारी सुविधाओं को शामिल किया गया, जिनका प्रत्यक्ष और सीधा संबंध कृषि विकास से था। कृषि विपणन पर एक नज़र अगर हम डालें तो जैसे कि हम विपणन की बात करते हैं, मार्केटिंग की बात करते हैं, एक उद्यमी जब अपने व्यापार में किसी उद्योग में जब किसी वस्तु का उत्पादन करता है तो उसका एक मुख्य जो उसका फोकस रहता है वो ये रहता है कि अब वो किस प्रकार से अपने प्रोडक्ट को बाज़ार से इंट्रोड्यूस कराए, कैसे वो बाज़ार में उतारे और कैसे उसमें ज़्यादा से ज़्यादा वो मार्जिन प्राप्त करे, ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त करे। तो लगभग ऐसी ही स्थिति कहीं ना कहीं कृषि विपणन के क्षेत्र में भी बनती है। एक कृषक जब कृषि का कार्य करता है तो उसका एक मुख्य उद्देश्य तो अपने लिए भोजन, अपने परिवार के लिए भोजन मुहैया कराना होता है, लेकिन जब यही कृषि व्यवसाय का रूप धारण कर लेती है तो वहाँ पर जो मुख्य बात या मुख्य समस्या आ जाती है वो होती है विपणन की। कैसे इन कृषि उपजों को मार्केट तक ले जाया जाए और उनका सही समुचित मूल्य प्राप्त किया जाए, ये सारी चीज़ें आती है कृषि विपणन के अंतर्गत। आइए कृषि विपणन को और अच्छे से समझने के लिए हम इसकी कुछ परिभाषाओं को जानें।
थॉमसन के अनुसार कृषि विपणन अध्ययन के अंतर्गत उन समस्त क्रियाकलापों एवं संस्थाओं को सम्मिलित किया जाता है, जिनके द्वारा कृषकों के फार्म पर उत्पादित खाद्यान्न, कच्चा माल एवं उनसे निर्मित माल का फर्म के उपभोक्ताओं तक संचालन होता है। विपणन क्रियाओं का कृषकों, मध्यस्थों एवं उपभोक्ताओं पर पड़ने वाले प्रभाव का अध्ययन भी कृषि विपणन के अंतर्गत किया जाता है। कोल्स एवं डल के शब्दों में खाद्य विपणन से अर्थ उन समस्त व्यापारिक क्रियाओं को संपन्न करने से है, जिनके द्वारा खाद्य उत्पादों एवं सेवाओं का प्रवाह कृषि उत्पादों के प्रारंभिक बिंदु कृषक का फॉर्म से उपभोक्ताओं तक होता है।
तो आपने देखा कि सभी विद्वानों ने माना है कि कृषि विपणन कृषि के अंतर्गत किए गए जो उत्पाद हैं उनको कहीं ना कहीं बाजार तक पहुंचाने, बाजार में लोगों में उनके उनसे संबंधित जानकारी को उपलब्ध कराने से संबंधित है।
अब अगर हम बात करें यहाँ पर कि वास्तव में वर्तमान में भारत में वो कौन-कौन से क्षेत्र हैं जहाँ पर कृषि विपणन किया जा सकता है, यानी कि कृषि में उत्पादित जो सामान है, जो उत्पादन है, उनको कहाँ-कहाँ पर उनको बेचा जा सकता है। तो जो सबसे पहले जो बात आती है वो होती है गांव में बिक्री। ज़्यादातर जो किसान है वो ये प्रयास करते हैं कि उनकी जो उपज है उनको बाहर ना ले जाना पड़े। बहुत से ऐसे कारण होते हैं जिनके बारे में हम आगे जानेंगे, जिससे वो अपनी उपज को गांव के बाहर ले जा भी नहीं पाते हैं। तो उनका ये प्रयास रहता है कि गांव में जो साप्ताहिक या मासिक या दैनिक जो बाजार होते हैं उन बाजारों में ही वो अपनी कृषि उपज को खपा लें। तो ये भी एक प्रयास रहता है कि गांव में ही कृषि का विपणन, कृषि उपज का विपणन कर दिया जाए। दूसरा यहाँ पर हम देखते हैं कि मेले में भी बिक्री होती है। जैसे आप देखते होंगे कि समय-समय पर कहीं ना कहीं कहीं गांव में पशु मेला, मंडियां, हाट, इस तरह के बाजार लगते रहते हैं। तो ये जो मेले होते हैं ये भी एक बहुत बड़ा माध्यम बनते हैं जिनके द्वारा एक कृषक अपनी कृषि उपज को वहाँ पर वो बेच सकता है, खपा सकता है। तीसरी जो बात आती है वो होती है मंडियों की। मंडियां जो होती हैं वो एक निश्चित स्थान पर एक निश्चित कुछ नियमों के अधीन बनाई जाती हैं, जिन पर सरकार का भी अस्तित्व रहता है, सरकार का भी के अंतर्गत वो जो बनाए गए नियमों के अंतर्गत स्थापित की जाती है। और इन मंडियों में भी कृषक अपने कृषि उपज को ले जाकर वहाँ से भी उन उपजों को वो बेच सकते हैं। अगली जो बात आती है वहाँ पर, यहाँ ये है सहकारी समितियाँ। आपने देखा होगा कि आपके गांव में कुछ सहकारी समितियाँ होती हैं जो कृषकों के उपज को खरीदती हैं और उसके बाद उसको गांव में ही बेचती हैं और उसका एक अच्छा मूल्य कृषकों को प्रदान करने का प्रयास करती हैं। वैसे एक स्रोत यहाँ पर हम देखते हैं कि सरकारी खरीद, केंद्र सरकार और राज्य सरकार भी अपने कृषकों को अधिकतम लाभ प्रदान करने के उद्देश्य से कहीं ना कहीं अलग-अलग स्थानों को सुनिश्चित करते हैं। वहाँ पर वो कृषकों से उनके कृषि उपज का माल एकत्र कराते हैं और एक निश्चित मूल्य उनको उस कृषि उपज का प्रदान करते हैं। और हमेशा ये प्रयास रहता है कि उन कृषकों को हानि ना होने पाए, कम से कम उनके बीज, उनके खाद और उनका श्रम जो है उसका मूल्य उनको प्रदान किया जा सके। साथ ही फुटकर विक्रेता भी एक ऐसा माध्यम है जिसके द्वारा जो कृषकों से एक मध्यस्थ का रूप के रूप में कार्य करते हैं और कृषकों से वो सामान खरीदकर फिर फुटकर विक्रेता के रूप में वो जनता को वो जो कृषि उत्पाद है वो मुहैया करवाते हैं।
अगर इन सब पर एक नज़र डालें तो हम देखते हैं कि कहीं ना कहीं इसमें कुछ ना कुछ परिस्थितियाँ ऐसी बनती हैं कि ये सारे, इन सारे क्षेत्रों में कुछ ना कुछ समस्याएँ हमेशा आती रहती हैं। तो इस आधार पर हम ये कह सकते हैं कि कृषि विपणन के क्षेत्र में भी बहुत सारी समस्याएँ हैं। आइए देखते हैं कृषि विपणन में कौन-कौन सी समस्याएँ हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि मध्यस्थों की अधिकता है। कृषक उत्पादन जब करता है तो वो डायरेक्ट जब बाजार पर नहीं बेच पाता है, वो बेचता है थोक व्यापारियों को। थोक व्यापारी बेचते हैं फुटकर व्यापारी को और फुटकर व्यापारी फिर बेचते हैं जनता को। तो इनके बीच में इतने सारे चैनल, इतने सारे माध्यम आ जाते हैं कि उस वस्तु का मूल्य जो फुटकर व्यापारी होता है, जो लास्ट अंतिम जो विक्रेता होता है, वो बहुत बढ़ा चढ़ाकर उपभोक्ताओं तक उनको पहुंचाता है, खुद बहुत ज़्यादा लाभ प्राप्त करता है। लेकिन वास्तव में जो उसका उत्पादन करता होता है यानी कि कृषक, उसको समुचित लाभ जो उसको मिलना चाहिए था वो नहीं मिल पाता। तो ये मध्यस्थों की जो समस्या है वो एक बहुत बड़ी समस्या है। दूसरा यहाँ पर हम देखते हैं मंडियों की जो नीतियां हैं, बहुत सारे अलग-अलग टाइप की मंडियां हैं और टोकन की जो समस्या है, समय की जो समस्या है, मंडियों में रख रखाव की जो समस्या है, वो भी कहीं ना कहीं, वो भी कहीं ना कहीं कृषि के क्षेत्र में विपणन की एक महत्वपूर्ण समस्या मानी जाती है। साथ ही हम यहाँ पे ये भी देखते हैं कि बाजार का जो व्यय होता है, जिसे हम कह सकते हैं कि कृषि का उत्पादन जहाँ पर हुआ वहाँ से लेकर उसको बाजार तक ले जाना भी एक बहुत बड़ी समस्या होती है, क्योंकि यहाँ पर उनको पैक करना, फिर उनका, उनको परिवहन माध्यम उनके लिए तय करना, फिर वहाँ पर बाजार में ले जाकर उनका भंडारण करना, तो ये सारी समस्याएं ऐसी होती है जिनके कारण कृषक जो है वो अपनी उत्पाद का सही सही मूल्य प्राप्त नहीं कर पाता है। साथ ही एक समस्या ये भी देखने को मिलती है कि श्रेणी और प्रमापीकरण का अभाव होता है। अगर उनके जो उत्पाद होते हैं वो बाजार तक पहुंच जाते हैं तो कई बार ऐसा होता है कि अलग-अलग श्रेणी के अलग-अलग प्रमाप के जो उत्पाद होते हैं उनका मूल्य एक ही मान लिया जाता है, जबकि क्वालिटी जो होती है वो उत्पादन की अलग-अलग होती है। तो ये कृषकों के सामने एक बहुत बड़ी समस्या होती है। साथ ही ये भी देखने को मिलता है कि भंडारण, परिवहन और वित्त सुविधाओं के कारण कई बार जो अच्छी क्वालिटी के माल होते हैं वो गांव में ही पड़े रह जाते हैं, उनका बहुत अच्छे से उनका विक्रय नहीं हो पाता है और वो बाजार तक पहुंच नहीं पाते हैं। तो ये कुछ ऐसी समस्याएं हैं जो एक कृषि उत्पाद के विपणन में सामने आती हैं।
अब हम बात करते हैं कि इन कृषि विपणन की समस्याओं को दूर कैसे किया जाए। तो कृषि विपणन की समस्याओं को दूर करने के लिए सबसे पहला जो उपाय है वो ये हो सकता है कि नियमित मंडियों की स्थापना की जाए। यानी कि किसान कुछ एक ऐसे निश्चित क्षेत्र स्थापित किए जाए जहां पर किसान अपनी उपज को ले जा सके आसानी से परिवहन व्यवस्थाओं के माध्यम से, और स्थायी तौर पर वो मंडियां स्थापित की जाए जो स्थायी रहे और कृषक जब भी चाहे वहां पर अपने माल को ले जाकर बेच सके। सरकार ने इस दिशा में एक व्यापक कार्य करते हुए लगभग सात हजार बासठ मंडियों की स्थापना अब तक की है। दूसरी जो व्यवस्था यहाँ पर की जा सकती है इन कृषि विपणन की समस्याओं को दूर करने के लिए, वो ये हो सकती है कि श्रेणी विभाजन और प्रमापीकरण को बढ़ावा दिया जाए। हमने पहले भी देखा था कि कृषि विपणन में एक समस्या बन जाती है श्रेणी विभाजन और प्रमापीकरण। अलग-अलग जो उत्पादनकर्ता होते हैं, अलग-अलग जो कृषक होते हैं, उनकी कृषि में उत्पन्न की गई जो वस्तुएं होती हैं उनकी गुणवत्ता अलग-अलग होती है। तो सभी प्रकार की वस्तुओं का एक तरह से मूल्य देना कहीं ना कहीं अनुचित होता है। तो यहाँ पे ये भी प्रयास किया जाना चाहिए कि जो उत्पादित वस्तुएं हैं उनका श्रेणीकरण किया जाए, उनका प्रमापीकरण किया जाए, ताकि जो उत्पादक हैं उनको समुचित लाभ मिल सके। तीसरी एक व्यवस्था यहाँ पर ये की जा सकती है कि प्रमाणित बाट या नाप तौल के जो भी उपकरण प्रयोग में ले जा रहे हैं प्रमाणित हो, उनका ही प्रयोग वहाँ पर किया जाए। कई बार कृषकों को ये शिकायत भी रह जाती है कि उनके द्वारा जो उत्पादित सामग्री मंडियों में जो पहुंचाई गई उसका वास्तविक या सही तरीके से नाप तौल नहीं किया गया, या नाप तौल करते समय कुछ उसमें त्रुटियां हुई, कुछ गलतियां हुई। तो इनको इस तरह की समस्याओं से बचने के लिए एक प्रमाणित बाट का या प्रमाणित नाप तौल के यंत्रों का प्रयोग ही किया जाना चाहिए। साथ ही एक कार्य यहाँ पे ये भी किया जा सकता है कि विपणन सूचनाओं का प्रकाशन या प्रसारण किया जाए। कई बार विपणन के लिए बहुत सी योजनाएं तो बना दी जाती हैं, मंडियों की स्थापना भी कर दी जाती है, सरकार के द्वारा व्यापक प्रयास किए जाते हैं कि सरकार को कि किसानों को उनके द्वारा उत्पादित वस्तुओं का सही सही मूल्य प्राप्त हो पाए, लेकिन ये सारी प्रक्रिया किस तरह चल रही है, आ, कब होगी, इस तरह की जो जानकारियां होती हैं वो कृषकों तक नहीं पहुंच पाती और यही कारण है कि वो पूरा पूरा लाभ इन योजनाओं का नहीं ले पाते। तो विपणन की जो व्यवस्थाएं हैं वो किस तरह की गई है, क्या-क्या सुविधाएं प्रदान की जा रही हैं, इनका एक व्यापक प्रचार प्रसार किया जाना भी जरूरी है।
इसी प्रकार हम देखते हैं कि भंडारण गृह की सुविधा, जैसे कि हमने समस्याओं में देखा कि भंडारण गृह की जो समस्या है वो एक बहुत बड़ी समस्या है। कृषक जो है वो बहुत ही मेहनत से अपनी अपने उत्पादन करता है, लेकिन सही समय पर भंडारण न होने पर या भंडारण गृह की समुचित व्यवस्था न होने के कारण कई बार उसकी जो फसल होती है, उसकी जो के उत्पाद होते हैं वो बारिश के कारण या अन्य कई प्राकृतिक आपदाओं के कारण खराब हो जाते हैं और उन फसलों का फिर उचित मूल्य किसानों को नहीं मिल पाता है। तो यहाँ पर एक भंडारण की जो समस्या है उसको दूर करने का एक समुचित प्रयास किया जाना चाहिए। अगला एक काम यहाँ पर यह हो सकता है कि परिवहन साधनों का भी विकास किया जाए। कई बार क्या होता है कि कृषक जहाँ पर उत्पादन करता है वहाँ से मंडियों की जो दूरी होती है या बाजार की जो दूरी होती है वो बहुत अधिक होती है और ऐसी कंडीशन में अगर सड़क अच्छी नहीं है, परिवहन की व्यवस्था अच्छी नहीं है, तो कृषक उन उत्पादों को विपणन क्षेत्र तक, बाजार तक या मंडियों तक नहीं ले जा पाता। तो यहाँ पर इस ओर भी ध्यान दिया जाना जरूरी है कि जो उत्पाद हैं उनको विपणन क्षेत्रों पर या मंडियों तक किस प्रकार आसानी से पहुंचाया जा सके, तो इसके लिए परिवहन की उचित व्यवस्था करनी जरूरी हो जाती है। साथ में विपणन कर्मचारियों को प्रशिक्षण दिया जाना भी जरूरी है। जब विपणन की हम बात करते हैं तो इसका क्षेत्र काफ़ी विस्तृत और व्यापक हो जाता है। इसके अंतर्गत बहुत सारे कर्मचारी, एजेंट, प्रबंधक और ऐसे बहुत से अलग-अलग वर्ग के लोग आते हैं जो सारे लोग आपस में मिलकर विपणन का कार्य करते हैं। लेकिन अगर वे उनकी कार्यकुशलता सही नहीं है, अगर वो प्रशिक्षित नहीं है, तो वो इन सभी सूचनाओं को, इन सभी जानकारियों को और विपणन के कार्यों को, इन सब का लाभ कृषकों तक नहीं दे पाते हैं। तो विपणन कर्मचारियों को प्रशिक्षित करने की भी एक ज़रूरत महसूस की जाती रही है। साथ ही यहाँ पर हम ये देखते हैं कि अगर वित्तीय सुविधाएं आसान हो सकें, हमने इसके पहले देखा कि कृषि साख के लिए एक तो गैर संस्थागत भी हमने कुछ नाम देखे और संस्थागत भी हमने देखे कि सरकार के द्वारा स्थापित बहुत से ऐसे बैंक हैं, बहुत से ऐसी संस्थाएं हैं जिनका मुख्य उद्देश्य कृषि के लिए साख उपलब्ध कराना है। लेकिन कई बार बहुत सारे नियम कानून ऐसे जटिल होते हैं कि कृषक बहुत आसानी से इनसे साख प्राप्त नहीं कर पाते हैं। तो कहीं ना कहीं इसकी भी आवश्यकता महसूस की जाती रही कि इन नियमों को थोड़ा शिथिल किया जाए, आसान बनाया जाए, जिससे कृषकों को वित्त की व्यवस्था आसानी से हो सके।
उसके बाद हम यहाँ पे देखते हैं कि सहकारी विपणन समितियों की अगर स्थापना कर दी जाए तो वो जो सहकारी जो विपणन समितियाँ रहेंगी, वो जो अन्य जो समितियाँ रहती हैं, जैसे हम मंडी की बात करते हैं या विपणन मार्केट बाजार की बात करते हैं, उनकी अपेक्षा यहाँ पर सहकारी समितियों में कृषकों को विपणन करना बहुत आसान हो जाएगा। क्योंकि हमने देखा कि सहकारी समितियाँ जो होती हैं वो सहकारिता की भावना से काम करती हैं, परस्पर लाभ की भावना से काम करती हैं, तो यहाँ पर काम करना कृषकों के लिए काफ़ी आसान हो जाता है। अगला हम यहाँ पर देख सकते हैं कि मूल्य समर्थन अगर लागू रहे, यानी कि कृषकों के मूल्य का जैसे कि सरकार करती आ रही है कि एक निश्चित मूल्य जो है वो निर्धारित कर दिया जाए, तो कृषकों को कम से कम उनके द्वारा उत्पादित वस्तुओं का वो मूल्य मिल सके जितना कि उन्होंने अपेक्षित, उनके द्वारा अपेक्षित था या जितना उन्होंने उत्पादन के दौरान खर्च किया और उनने, उन्होंने जो एक उनको निश्चित लाभ जो मिलना चाहिए वो उनको प्राप्त हो सके। सहकारिता की जब हम बात करते हैं तो ये भी देखना जरूरी है कि वास्तव में ऐसे कौन-कौन से कारण हैं जिसके कारण ये माना जाता है कि अगर सहकारिता की व्यवस्था कर दी जाए तो वो कृषि विपणन के लिए एक बहुत आसान कार्य हो जाएगा। तो क्या भूमिका है सहकारिता की, ये देखते हैं। सहकारिता की भूमिका में हम सबसे पहले देखते हैं कि सहकारिता होता क्या है। कुछ बिंदुओं के आधार पर हम इसको समझते हैं। तो हम ये देखते हैं कि सहकारिता स्वेच्छा से बनाया गया एक सार्वजनिक उपक्रम होता है। हालांकि सरकार के हस्तक्षेप से बनाया जाता है, लेकिन इनमें जो जिन लोगों को शामिल किया जाता है, जो सदस्य होते हैं, वे स्वेच्छा से इसमें शामिल होते हैं। दूसरी एक महत्वपूर्ण बात यहाँ देखने को मिलती है कि इसका उद्देश्य जो होता है वो पारस्परिक लाभ प्राप्त करना होता है। पारस्परिक लाभ यानी उस सहकारी समिति के जो सदस्य होते हैं वो आपस में पारस्परिक लाभ प्राप्त कर सके, ये उनका उद्देश्य होता है। इसके बारे में हम एक बात ये भी देखते हैं कि इसका जो अर्थ है वही इसको फोकस करता है कि मिलजुल कर कार्य करना, यानी इसके अंतर्गत जो कार्य किए जाते हैं वो सहकारी समिति के जो सदस्य होते हैं वो सब लोग आपस में मिलजुल कर उस कार्य को करते हैं। साथ में इसके बारे में अगर हम देखें कि ये, ये कार्य क्या-क्या करती हैं समितियां, जब कृषि विपणन क्षेत्र में सहकारी समितियों की स्थापना की जाती है तो इनके कौन-कौन से कार्य होते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि विपणन संबंधी संपूर्ण कार्य करती हैं, यानी कि उत्पादित माल को मार्केट तक पहुंचाने, उनके, उनको बेचने और के, के बीच के जो कार्य होते हैं, चाहे वो परिवहन व्यवस्था से संबंधित हो, चाहे वे मूल्य निर्धारण से संबंधित हो, वे सभी कार्य भंडारण से लेकर पैकिंग से लेकर सभी कार्य जो होते हैं वो इस विपणन व्यवस्था के अंतर्गत सहकारी समितियों के द्वारा किए जाते हैं।
अगला इसका एक महत्वपूर्ण कार्य है कृषकों द्वारा अपनी वस्तुओं को बेचने का कार्य, जो कि विपणन के अंतर्गत ही आता है। कृषक जो होता है वो इसीलिए इस तरह की सहकारी समितियों का सदस्य बनता है ताकि वो अपने जो उत्पाद होते हैं उनको सही सही मूल्य पर बेच सके और लाभ प्राप्त कर सके। और हम ये भी कह सकते हैं कि ये एक प्रकार की व्यापारिक संस्था है। हालाँकि इन तीनों को देखने से स्पष्ट हो जाता है कि कार्य जो किया जा रहा है वो एक प्रकार से व्यापार ही है, क्योंकि उत्पादन किया जा रहा है और उत्पादित वस्तुओं को बाजार तक पहुंचाया जा रहा है। बाजार तक पहुंचाने के लिए विपणन संबंधी जो क्रियाएं हो, हो रही हैं वो उत्पादन से लेकर बाजार के बीच की क्रियाएं हैं। तो हालाँकि पारस्परिक लाभ के लिए ये किया जा रहा है और संगठन के जो सदस्य हैं, समिति के जो सदस्य हैं, वे ही स्वयं अपने लाभ के लिए इस कार्य को कर कर रहे हैं। फिर भी इनको एक व्यापारिक संस्था कहना सही होगा। अब हम देखते हैं कि सहकारिता का उद्देश्य क्या है, किन उद्देश्यों को ध्यान में रखकर ये सहकारी समितियां स्थापित की जाती हैं और अपने कार्य करती हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर देखते हैं कि अपने सदस्यों को उनकी वस्तु का उचित प्रतिफल दिलाना इसका सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य है। हमने पहले भी देखा कि सहकारी समितियां जो स्थापित की जाती हैं उनमें जो सदस्य होते हैं उनका कहीं ना कहीं उद्देश्य यही होता है कि उनके द्वारा जो उत्पादित वस्तुएं हैं उनका सही सही मूल्य प्राप्त हो सके। तो सहकारी समिति आपस में मिलकर इस प्रकार का कार्य करती है, इस प्रकार के विपणन व्यवस्थाएं करती हैं कि सभी सदस्यों को उनके उत्पाद का उचित प्रतिफल मिल सके और उचित लाभ उनको प्राप्त हो सके। दूसरा इनका महत्वपूर्ण उद्देश्य होता है संग्रहण की सुविधा प्रदान करना। मार्केट तक ले जाना जो है वो विपणन का कार्य है, लेकिन संग्रहण की समस्या ऐसी है जिनके कारण इन दोनों के बीच की जो दूरी है वहाँ पर जो माल होता है वो खराब होने की समस्या उनकी हमेशा बनी रहती है। तो गोदाम की व्यवस्था करना या संग्रहण की व्यवस्था करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। आप अपने आसपास अपने गांव में भी देखते होंगे कि कुछ सहकारी समितियां होती हैं और उनके पास कुछ गोदाम होते हैं जहां पर वो कृषक सहकारी समितियों में लाकर अपने जो उत्पाद होते हैं उनका संग्रहण करते हैं। साथ ही इनका एक उद्देश्य आवश्यकता के समय वित्तीय ऋण भी देना होता है। जैसे हमने देखा कि संस्थागत समितियों की जब हम बात करते हैं तो सहकारी समितियां भी उन्हीं संस्थागत समितियों के अंतर्गत शामिल होती हैं जिनका एक मुख्य कार्य कृषि साख उपलब्ध कराना होता है। अगला हम इसके उद्देश्य की अगले बात करें तो हम देखते हैं कि बाजार संबंधी सूचना देना, यानी इन समितियों के जो लोग होते हैं, जो कृषक इनमें शामिल होते हैं, उन सभी को इनके जो सदस्य होते हैं, इन जो इनके अध्यक्ष होते हैं और कार्यकारिणी जो समितियाँ होती हैं उनमें जो लोग होते हैं वो प्रयास करते हैं कि बाजार संबंधी जो सूचनाएँ हैं वो इन कृषकों को उपलब्ध कराई जा सके। बाजार की स्थिति क्या है, कब क्रय विक्रय किया जाना है, किस मूल्य पर किया जाना है, किस समय बाजार में किस कृषि उत्पाद की कैसी मांग है, इन सभी व्यवस्थाओं को ध्यान में रखते हुए कुछ सूचनाओं को उनका निर्माण करना और सही समय पर उसको सदस्यों को उपलब्ध कराना, ये इसका एक महत्वपूर्ण कार्य है। साथ ही इसका एक मुख्य उद्देश्य ये भी है कि सदस्यों को जो कृषि संबंधित जो कृषि उत्पाद से संबंधित जो कच्चा माल है वो उपलब्ध कराया जाए, जिसके अंतर्गत हम कह सकते हैं कि बीज, अच्छे बीज उपलब्ध कराना, अच्छे खाद उपलब्ध कराना और कृषि जो छोटे-मोटे कृषि यंत्र होते हैं उसके क्षेत्र में भी इसमें कार्य किया जाता है। आप अपने गांव में देखते होंगे कि जो सहकारी समितियां हैं वहाँ पर कृषक जो होते हैं वो बीज और खाद की मांग करते हैं और वहाँ से वो प्राप्त कर सकते हैं। तो हमने देखा कि किस प्रकार सहकारी समितियां कृषि विपणन के क्षेत्र में एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती हैं। लेकिन भारत के परिप्रेक्ष्य में अगर हम बात करें तो हम ये देखेंगे कि भारत में इनकी क्या स्थिति है और किस-किस तरह के विपणन संस्थाएं जो है वो सहकारी क्षेत्र में स्थापित किए गए हैं। सबसे पहले हमने एक नज़र डालते हैं प्राथमिक सहकारी विपणन समितियों की। जब हम प्राथमिक सहकारी विपणन समितियों की बात करते हैं तो इसके अंतर्गत हम देखते हैं ये ऐसी संस्थाएं हैं जो कि ग्रामीण स्तर पर कार्य करती हैं, एक गांव विशेष के लिए ये कार्य करती हैं। और जैसे कि हमने पहले भी जाना, क्योंकि ये कृषि विपणन के क्षेत्र में कार्य इनको करना है तो इनका मुख्य जो कार्य होता है वो कृषि उत्पाद के लिए जो सुविधाएं प्रदान की जाती हैं खाद के, बीज के या यंत्रों की, उनकी उपलब्धता सुनिश्चित कराने का कार्य ये करती हैं। साथ में इनके बारे में ये देखते हैं कि वित्तीय सहायता भी उपलब्ध कराती हैं। अगर जो छोटे जो कृषक हैं उनके लिए अगर छोटे-मोटे वित्त की अगर ज़रूरत पड़ती है, पैसे की, ऋण की, उधार की अगर ज़रूरत पड़ती है, तो ये जो प्राथमिक सहकारी समितियां होती हैं ये उनको वित्त भी सुलभ कराती हैं। वर्तमान में अगर देखा जाए तो इन जो प्राथमिक स्तर की वित्तीय संस्थाएं हैं लगभग 9000 की संख्या में ये स्थापित हो चुकी हैं। दूसरा हम देखते हैं यहाँ पर केंद्रीय सहकारी विपणन समितियां। केंद्रीय सहकारी विपणन समितियों को हम कुछ बिंदुओं के आधार पर समझते हैं। ये समितियां जो होती है वो प्राथमिक सहकारी विपणन समितियां जो होती है उनके ऊपर के स्तर पर ये कार्य करती हैं। और इनकी स्थापना की अगर हम बात करें तो ये शहरी क्षेत्रों और कस्बों में स्थापित की जाती है।
साथ ही हम इसके अंतर्गत देखते हैं कि कृषि में जो कृषि कार्यों के लिए जो प्राथमिक समितियां जो स्थापित की गई हैं, जैसे हमने पहले पढ़ा था, उन समितियों को ये सहयोग करती है, उनकी हेल्प के लिए ये स्थापित की जाती है। और इन समितियों के अंतर्गत हम ये देखते हैं कि ये कृषि कार्य के लिए साधन उपलब्ध कराने में सहयोग करती है। जैसे कि हमने देखा कि प्राथमिक क्षेत्र की प्राथमिक जो सहकारी समितियां होती है वो ग्रामीण क्षेत्रों में और केंद्रीय स्तर पर स्थापित ये जो सहकारी समिति होती है वो शहरी क्षेत्र या कस्बों में कृषि संबंधी ऋण उपलब्ध कराने का कार्य करती है। संख्या की अगर हम बात करें तो वर्तमान में लगभग एक सौ इस तरह की सहकारी समितियां स्थापित की जा चुकी हैं। तीसरे स्वरूप की हम बात करें तो तीसरी जो समिति है वो है प्रांतीय सहकारी विपणन समितियां। प्रांतीय सहकारी विपणन समिति जैसे कि नाम से स्पष्ट है, किसी राज्य या प्रांत विशेष के लिए स्थापित की जाती है और इनका जो स्वरूप होता है वो प्राथमिक और सेकंड हमने जो देखा था केंद्रीय सहकारी विपणन समितियां, इनसे भी ऊपर स्तर पर ये कार्य करती हैं और पूरे राज्य के लिए कृषि विपणन व्यवस्था, कृषि सुधार व्यवस्था के लिए इनका के लिए ये कार्य करती हैं। कृषि संबंधी ऋण उपलब्ध कराना, कृषि संबंधी आवश्यक जो कच्चे माल होते हैं जैसे बीज होते हैं, खाद होते हैं, इनकी उपलब्धता सुनिश्चित करना इन समितियों का एक मुख्य उद्देश्य होता है। एक विशेष बात जो हमको इनके बारे में जान लेनी चाहिए वो ये है कि इन समितियों की स्थापना किसी प्रदेश या प्रांत की राजधानियों में की जाती है। वर्तमान में अगर हम इनकी संख्या की बात करें तो लगभग 22 समितियां अभी तक ये स्थापित की जा चुकी हैं। अगले स्वरूप की हम बात करें तो ये होती है राष्ट्रीय सहकारी विपणन संगठन। राष्ट्रीय सहकारी कृषि विपणन संगठन, इसके अंतर्गत हम देखते हैं कि ये जो समितियां होती हैं ये सहकारी विपणन संस्थाओं की शीर्ष समितियां होती है, सबसे हाई लेवल पर ये समिति होती है। और इनके कार्यों की हम बात करें तो ये राष्ट्रीय स्तर पर कार्य करती है। इनमें हम देखते हैं कि ये जो समितियां होती है अपने मध्यस्थों के व्यापारिक व कृषि विपणन के जो क्रियाकलाप होते हैं उनमें आपस में समन्वय स्थापित करती है, आपस में समायोजन स्थापित करने का कार्य करती है। अलग-अलग जो संस्थाएं हैं, अलग-अलग जो समितियां हैं, वो किस प्रकार एक दूसरे को कोऑपरेट करके कार्य करें, किस प्रकार एक दूसरे, दूसरे के कृषि संबंधी कार्यों में सहयोग स्थापित करें, इस दिशा में, में ये समितियां काम करती हैं। साथ में इनके अंतर्गत हम ये भी देखते हैं कि इनका एक मुख्य उद्देश्य कृषि व्यापार को बढ़ावा देना होता है। अब चाहे वो कृषि के लिए आवश्यक संसाधनों को सुलभ कराना पड़े या वित्त की व्यवस्था करनी पड़े, साख की व्यवस्था करनी पड़े, तो वो सारे कार्य जिससे कृषि को बढ़ावा मिल सके वो सारे कार्य इसके अंतर्गत आते हैं। साथ में इसमें हम ये भी देखते हैं कि कृषि से संबंधित सभी आवश्यक वस्तु की उपलब्धता सुनिश्चित कराने में ये महत्वपूर्ण सहयोग देते हैं।
अब ये जो सहकारी समितियाँ हैं जो विभिन्न स्तरों पर, जैसे हमने देखा ग्रामीण स्तर पर, शहरी स्तर पर, राज्य स्तर पर स्थापित की जाती हैं, इन समितियों के वास्तव में भूमिका क्या होती है? जब हम कृषि विपणन की बात करते हैं, कृषि उत्पादों के विक्रय की बात करते हैं और कृषकों के हित की बात करते हैं, तो ये जो समितियां होती हैं वो किस तरह से इनमें लाभ पहुंचाती हैं? यानी कि सहकारी कृषि विपणन समितियों की भूमिका की अगर हम बात करें तो इनकी सबसे पहली भूमिका जो होती है विपणन के क्षेत्र में ये होती है कि ये मध्यस्थों का अंत करते हैं। जैसे कि हमने कृषि विपणन की समस्याओं के बारे में जाना था कि मध्यस्थों का होना एक बहुत बड़ी समस्या है। उत्पादन का कार्य कृषक करता है और उस उत्पाद को थोक विक्रेता खरीदता है, दलाल के माध्यम से फिर वो अन्य विक्रेताओं को बेचता है। धीरे धीरे वो फुटकर व्यापारी के पास पहुंचती है, बाजार में पहुंचती है और फिर वो उपभोक्ताओं तक पहुंचती है। तो ये प्रक्रिया इतनी लंबी होती है और इसमें मध्यस्थ इतने अधिक होते हैं कि वो अपना कमीशन इसमें ऐड करते करते, जोड़ते जोड़ते इन वस्तुओं का बहुत ज़्यादा मूल्य बढ़ा देते हैं। तो अंतिम जो विक्रेता होता है और मध्यस्थ जो होते हैं वो तो काफ़ी हद तक लाभ प्राप्त कर लेते हैं, लेकिन कृषक को उनके उत्पाद का सही मूल्य नहीं मिल पाता। लेकिन जब यही कार्य सहकारी समितियों के माध्यम से किया जाता है तो कृषक जो कि एक उत्पादक होता है वही अपनी वस्तु का विक्रेता होता है। तो यहाँ पर जो लाभ मध्यस्थों को मिल रहा था अब वो पूरा का पूरा लाभ कृषक को प्राप्त होता है। तो ये एक महत्वपूर्ण बात यहाँ पर आती है कि इन समितियों के स्थापना से विपणन में एक महत्वपूर्ण सुधार ये आया है कि मध्यस्थों का अंत हुआ है और कृषकों को जो उनका लाभ का हिस्सा है वो समुचित प्राप्त हुआ है। दूसरी एक चीज़ हम यहाँ पर देखते हैं कि बाजार की जो कुरीतियाँ थी, बाजार की जो बुराइयाँ थी, उनका अंत हुआ है। कृषि के जो उत्पाद थे वो अगर बाजार ले जाकर बेचने होते थे तो बाजार में भी बहुत सारी समस्याएं आती थी। एक तो परिवहन की समस्या कि उनको बाजार तक उत्पाद को कैसा ले, ले जाया जाए। दूसरी बात, बाजार में मांग और पूर्ति की समस्या, काला बाजारी की समस्या, ऐसी बहुत सारी समस्याएं थी जिससे कृषकों को उनके उत्पाद को बाजार में ले जाकर बेचने में समस्याएं आती थी। तो अब क्योंकि आ, सहकारी समितियों के द्वारा भंडारण की उचित व्यवस्था कर दी गई, विपणन की उचित व्यवस्था कर दी गई, तो बाजार के ये जो दोष थे इनसे मुक्ति मिल पाई। तीसरा एक महत्वपूर्ण योगदान ये रहा कि वर्गीकरण की सुविधा हो गई। सहकारी समितियों में आने वाले जो उत्पाद होते हैं, आपने देखा होगा कि गेहूं की बहुत सारी किस्म होती है, बहुत सारी श्रेणियां होती हैं, धान की बहुत सारी श्रेणियां होती हैं और श्रेणियों के अनुसार उनको अलग-अलग भागों में विभाजित करके रखा जाता है, जिनसे अलग-अलग प्रकार के जो उत्पाद होते हैं उनका अलग-अलग मूल्य कृषकों को प्राप्त हो सके। तो ये एक महत्वपूर्ण कदम उठाया गया, एक महत्वपूर्ण लाभ यहाँ पर प्राप्त हुआ।
साथ में जो उचित तौल की सुविधा थी, जब मंडियों में जाते थे ये कृषि उत्पाद या बाजारों में जाते थे तो वहाँ पर एक नाप तौल की जो समस्या थी उसमें त्रुटियों की शिकायतें अक्सर मिला करती हैं, उस त्रुटियों की संभावना भी बनी रहती है। लेकिन सहकारी समितियाँ जो कि एक क्षेत्रीय स्तर पर ग्रामीण या कस्बे में या शहर में एक क्षेत्रीय स्तर पर क्योंकि उनकी स्थापना की जाती है, तो कृषक डायरेक्ट वहाँ पर जाकर अपने सामने अपने कृषि उत्पाद का नाप तौल आसानी से करा सकता है। तो ये जो समस्या थी इसका भी समाधान इन समितियों के माध्यम से किया जा सका। साथ ही संग्रहण की जो सुविधा थी, हमने देखा कि भंडारण या संग्रहण एक बहुत महत्वपूर्ण समस्या है, जिसके कारण कृषि उत्पादों के खराब हो जाने, वेस्ट हो जाने की बहुत जो कंडीशंस बनी रहती है उस पर काबू पाया जा सका। सहकारी समितियों में गोदाम बनाए जाने लगे और भंडारण की अच्छी व्यवस्था होने लगी, तो जो कृषि उत्पाद है वो उन गोदामों में सुरक्षित रखा जाने लगा। आर्थिक सहायता भी प्रदान की गई। हमने अभी देखा कि किस प्रकार जो सहकारी समितियां होती हैं, जो विपणन के क्षेत्र में कार्य करती हैं, उनका कार्य कृषि के क्षेत्र में लगने वाले जो भी आर्थिक सहायता होती, आर्थिक सहायता देना होता है, यानी कृषि कार्य के लिए अगर बीज या खाद के लिए वित्त की ज़रूरत हो तो वो सहकारी समितियां उपलब्ध कराती है। तो यहाँ हम ये कह सकते हैं कि आर्थिक सहायता उपलब्ध कराने में भी इन समितियों ने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया है। और साथ में एकत्रीकरण की सुविधा, भंडारण के साथ-साथ विभिन्न उत्पादों को एकत्र करना और एक स्थान पर रखना, इस तरह की सुविधाएं भी हमको सहकारी समितियों के माध्यम से हमको प्राप्त होने लगी।